नमस्कार दोस्तों, मैं dm Pandit आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप जानते हैं, हम C TET, UP TET, C TET, UP TET और इन सभी पेपरों से रिलेटेड क्या क्वेश्चंस लाते हैं, ठीक है, जो कि पहले के ईयरों में आ चुके हैं। आपको लग रहा होगा ये तो ऐसे ही है, ये तो वैसे ही है, तो कोई बात नहीं, आप जा सकते हैं। लेकिन जो रुकेगा, जो रुकेगा और जो देखेगा वो कुछ ना कुछ सीखेगा और पक्का गारंटी यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, रिपीट ही ध्यान रखिए, यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। हम दुनिया भर की चीज़ें पढ़ते हैं, हम सिलेबस का नहीं पढ़ते। तो हम जो सिलेबस के रिपीटेड क्वेश्चन जो हर बार आ जाते हैं ना, वो पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो UP TET, H TET, teaching के किसी भी एग्जाम और जितने भी इंडिया में एग्जाम होते हैं जिसमें ना ईवीएस से जुड़े हुए क्वेश्चन जीके जीएस के आते हैं, चाहे अग्निवीर हो जाए, चाहे दिल्ली पुलिस हो जाए, कुछ भी हो यार, ठीक है, सब में क्वेश्चन तो क्वेश्चन होते हैं, उनकी कोई जाति धर्म नहीं होता, ठीक है। तो बस यही बोलूँगा, अगर तुम ऐसे पढ़ोगे तो कोई फ़ायदा होगा, नहीं तो नहीं होगा। बाकी आपकी मर्जी है, करना है जो करिए। धन्यवाद, आगे बढ़ते चलिए। लवण जो जल का अवशोषण करता है कहलाता है। जो लवण ना जल का अवशोषण करता है उसे क्या बोलते हैं? हाइड्रो हाइड्रोस्कोपिक लवण, एनाहाइड्रस लवण, हाइड्रोक्लोरिफिक लवण या हाइड्रोफोबिक अम्ल लवण। तो इसका आंसर है हाइड्रो हाइड्रोस्कोपिक लवण, ठीक है। हाइड्रो का मतलब तो पानी होता है, इससे तो तुक्का मार लेते हैं, लेकिन इसमें भी हाइड्रो, इसमें भी हाइड्रो। तो आगे पढ़ो, देखो हाइड्रोस्कोपिक लवण की प्रमुख विशेषता यह है कि यह अपने आसपास उपस्थित जल के अणुओं को अपनी तरह आकर्षित कर करके उनका अवशोषण कर लेता है। क्या करता है? हाइड्रोस्कोपिक स्पोकिक लवण की प्रमुख विशेषता है हाइड्रोस्कोपिक, स्पोकिक का मतलब खींच लेता है अपनी तरफ, ठीक है। इसकी प्रमुखता क्या है कि यह ना अपने आसपास उपस्थित जल के अणुओं को अपनी तरह आकर्षित करके उनको अवशोषण कर लेता है। तो याद रखना, कौन सा लवण जल को अवशोषण करता है? तो हाइड्रोस्कोपिक। मैं गारंटी दे रहा हूँ आप भूलोगे नहीं, एक बार पढ़ लोगे मेरे पास से तो, ठीक है, फिर दोबारा कभी जरूरत नहीं। सीटेट में से तीस में से तीस आएंगे। पारिस्थितिकी तंत्र एवं पारिस्थितिकी अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरणों में से प्रजाति का जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्ति के लिए प्रयुक्त पद है। क्रोड संरक्षण संस्थानों का परिधीय संरक्षण या आ, या अपस्थानीय संरक्षण। तो इसका आंसर है अपस्थानीय संरक्षण। अभी समझ नहीं आएगा आपको, देखो एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए क्या कहानी है कि अपस्थानीय संरक्षण के अंतर्गत पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र का मतलब है जहाँ पे जीव जंतु रहते हैं, ठीक है। तंत्र एवं प्रकृति अधिवासों का संरक्षण, उनके प्रकृति वातावरणों प्रजातियों के जीवन जीवनक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिपाद किया जाता है। मतलब सीधी सी बात है, जो जनसंख्या है ना वो रहती है, खाती है, पीती है और इन सब चीज़ों का अध्ययन है और वो सारी बातें की जाती है, ठीक है। बस याद रखना, इसमें समझने वाली कोई चीज़ थी नहीं। देखिए देखिए अब ये क्वेश्चन है बहुत इंटरेस्टिंग है, ये आपको चाहे पेपर के लिए ना पढ़ो लेकिन ऐसे तो पता ही होना चाहिए, कितना बढ़िया क्वेश्चन है। समुद्री कच्छपों को जीवंत जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि वे 150 मिलियन वर्षों से अधिक समय से पृथ्वी में उपस्थित है। जो समुद्र के कछुए हैं आपको पता है 150 मिलियन वर्ष पहले के हैं, जबकि डायनासोर जा चुके हैं। सोचो, भारतीय उपमहाद्वीप के जल भागों में पाए जाने वाले पांच प्रजातियों के समुद्री कच्छप में से सबसे अधिक संख्या किसकी है? तो कौन से ऐसे कछुए हैं जिनकी संख्या सबसे अच्छी है? क्या कैनेप्स रिडेल है, लागहेड है या फ्लैब है, फ्लैटबैक है या ऑलिव रिडले? तो कौन से हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ऑलिव रिडले। ठीक है, भारतीय उपमहाद्वीप के जल भाग में पाए जाने वाले पांच प्रजाति है। जैसे भारतीय महाद्वीप के मतलब भारतीय महाद्वीप है ना, उसके जल भाग जो इतना इतना है, इसमें कौन कौन से पाए जाते हैं? तो पांच तरह के पाए जाते हैं। पांच तरह के में जो अलग अलग पांच है ना, उसमें से कौन सा वाला? ऑलिव रिडले। ठीक है, तो भारतीय उपमहाद्वीप के जल भाग में पाए जाने वाले पांच प्रजातियों समुद्री कच्छप में सबसे अधिक संख्या ऑलिव रिडले प्रजाति की है। कौन सी प्रजाति? Olive ridley. कई सारी प्रजातियां हैं, पांच प्रजाति है, उसमें से सबसे बढ़िया कौन सा? ऑलिव रिडले, याद रखना। कौन सा? ऑलिव रिडले। कौन सा? ऑलिव रिडले, ये याद रखना प्लीज। ठीक है, विश्व ऊष्मीय के लिए निम्नलिखित में से एक कारक है। जो विश्व में गर, गर्मी बढ़ रही है ना, गर्मी बढ़ रही है, जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, उसका कारण क्या? वाहनों से निकलती गैस, पेड़ पौधे, भट्टियों से निकली गर्मी, रसोई गैस। तो यार अब इसको क्या ही बोलोगे तुम। ठीक है, विश्व विश्व ऊष्मायन के लिए निम्नलिखित में से देखो आप आंसर जो सोच रहे होगे ना वो है नहीं, लेकिन आप देखो तुक्का भी मार के देख सकते हो। ठीक है, हम्म, ये लो, इसका आंसर ये रहा है, आंसर ए, विश्व ऊष्मायन मतलब ग्लोबल वार्मिंग के लिए C O two, N O two और सी एच फोर आदि गैसें उत्तरदायी है। इसमें कार्बन डाइऑक्साइड भी है। ये गैसें वाहनों के इंजनों के दहन से अत्यधिक मात्रा में उत्सर्जित होती है। जितना ज़्यादा गाड़ी का इंजन चलता है ना, उतनी ज़्यादा ये प्रदूषण फैलाता है और गर्मी बढ़ती है। इसीलिए तो क्या हो रहा है, ग्लेशियर वगैरह पिघल रहे हैं। सबको सबको मजाक लगता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, बहुत फ़र्क पड़ेगा भाई, आगे आने वाली प्रजातियों के जीवन के संग लिए संकट है ये। ठीक है, तथा ये गैस वायुमंडल में पहुंचकर विश्व ऊष्मान जैसी गर्मी समस्या पैदा करती है, मतलब ग्लोबल वार्मिंग फैलाती है। कौन? C O two, N O two, N two O और सी एच फोर, और इसमें सबसे ज़्यादा गाड़ियों से निकलता है। धातुमय परस्तर किसे कहा जाता है? बिटुमिन को, बॉक्साइट को, अयस्क को या मेटलॉइड को? तो धातुए परस्तर किसे कहा जाता है? धातुए धातुमय परस्तर, याद रखना, धातुमय परस्तर कहा जाता है अयस्क को, धातुमय परस्तर कहा जाता है अयस्क को, ये याद रखना बस, ये जरूरी है। ठीक है, अयस्क मतलब और धातु में परस्तर कहा जाता है। अयस्क से ही विभिन्न प्रकार के धातुएं प्राप्त होती है। मतलब अयस्क पता है क्या होता है? धातु में परस्तर। इसका मतलब है कि वो चीज़ जो है ना हमें ज़मीन में से मिलती है। फिर हम क्या करते हैं, इसको साफ करते हैं, धो लिया, फिर इसको तोड़ ताड़ लिया साइड साइड में से, फिर जब कुछ साफ सुथरा करके एंड में हमें क्या मिलता है, छोटा सा जो भी लोहा या हीरा जो भी मिले, ठीक है, कुछ भी मिले, वो ये पूरे गंदगी वाले को और कहते हैं जो मिट्टी में से निकलता है, ठीक। पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं सल्फर डाइऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड का, कार्बन मोनोऑक्साइड का, नाइट्रोजन का। पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वो अवशोषण करते हैं। पेड़ पौधे जो होते हैं वो क्या करते हैं, पेड़ पौधे प्रदूषण को तो घटाते हैं क्योंकि वो अवशोषण करते हैं किसका, सल्फर डाइऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड का, कार्बन मोनोऑक्साइड का, नाइट्रोजन का। देखिए ये बहुत अच्छा सवाल है कि पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वो अवशोषण करते हैं। क्या करते हैं वो, कार्बन डाइऑक्साइड का तो अवशोषण कर लेते हैं ना यार। जैसे इंसान है, इंसान ऑक्सीजन लेता है, ठीक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है ना, तो पौधे क्या करते हैं, वही कार्बन डाइऑक्साइड को ले लेते हैं और ऑक्सीजन हमें दे देते हैं। देखो कितना फायदा कर रहे हैं। अब आधे लोग तो कहेंगे हम भी पेड़ों का फायदा कर रहे हैं। पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का अवशोषण करते हैं तथा ऑक्सीजन का उत्सर्जन, उत्सर्जन मतलब होता है निकालना, बनाना, ठीक है। भूकंप मापा जाता है, भूकंप किस पे मापा जाता है, पहले तो रिक्टर स्केल पे मापा जाता है, ये बता देता हूँ। अब देखते हैं क्वेश्चन पूरी अच्छे तरीके से नहीं पूछा, समझ नहीं आया। हाँ देखते हैं क्या बोला है, हाँ यही है, भूकंप मापा जाता है बेफोर्ट पैमाने पे, डेसिबल पे या न्यूटन पे या रिक्टर पैमाने पे। तो भूकंप की तीव्रता मापने के लिए रिक्टर पैमाने का प्रयोग किया जाता है। रिक्टर पैमाना सिस्मोग्राफ यंत्र में लगा रहता है। अब पूछे कौन सी मशीन से नापा जाता है, तो सिस्मोग्राफ से, ठीक है, याद रखना। भूकंप जो ऐसा दिखाता नहीं है, ऐसे ऐसे करके लाइन लाइन जाते, फिर ऐसे ऐसे हो जाता, फिर ऐसे ऐसे घास नहीं बना रहा हूँ, ऐसे ऐसे भूकंप को नापा जाता है कि हाँ ऊपर आया या नीचे आया, ठीक है। महासागरियों के जल स्तर में वृद्धि का कारण है, महासागर के जल स्तर में वृद्धि क्यों हो रही है? देखिए अभी हमने ग्लोबल वार्मिंग पढ़ा था ना, ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फ का पिघलना, अत्यधिक वर्षा, अमल, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या है, ध्रुवीय प्रदेशों में ना बर्फ पिघल रही है। ध्रुव का मतलब ये धरती है, धरती के ऊपर जो ध्रुव है ना, एक ये ध्रुव एक ये ध्रुव, दो माना जाता है। इसके आसपास में जो देश है ना वहाँ पे बर्फ जमी है या जो भी महाद्वीप है, तो उनकी बर्फ पिघल रही है, किस वजह से? गर्मी की वजह से, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, ठीक है। इसका पढ़ लो। वैश्विक वैश्विक ऊष्मान के प्रभाव से पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है तथा तापमान के बढ़ने से पहाड़ों और ध्रुवीय प्रदेशों में जमे बर्फ पिघलने लगे हैं, जिसके कारण पिघले हुए बर्फ के जल महासागरों में आ जाते हैं और महासागर का जल स्तर बढ़ने लगा है, ठीक है, समझ आ रहा है, यही है ग्लोबल वार्मिंग के कारण।
वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस है। सल्फर में एस है, एच टू एस है, एस, एस एफ सिक्स है, एस ओ टू है, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। तो देखो वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर ऑक्साइड के रूप में मिलता है वह gas sulphur dioxide S O two, ठीक है। सल्फर तो होते खतरनाक है, लेकिन सल्फर डाइऑक्साइड जो उसमें से मिलता है वो और खतरनाक होता है, याद रखना। वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है वृक्षों द्वारा, जंतुओं द्वारा, मछलियों द्वारा, सूर्य के प्रकाश द्वारा। तो देखिए वायु प्रकाश को वृक्ष बोला जाता है कि जो प्रदूषण है ना, जैसे हम लोग फैला रहे हैं तो क्या हो रहा है, उस, उसी को सोखता कौन है, पेड़ पौधे। जो गैसेस जाती है ना वो सोख के पेड़ पौधे हमें क्या देते हैं, साफ साफ हवा देते हैं। तो इसलिए बोला जाता है पेड़ मत काटो, पेड़ को बचाओ, जितने काटो उससे डबल ट्रिपल लगाओ और कम से कम काटो यार। विश्व पर, क्योंकि प्रकृति हमें मार देगी किस दिन अगर हम प्रकृति को नहीं बचाएंगे तो। विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच नवंबर को, पाँच जून को, पाँच जनवरी को, पाँच सितंबर को। तो ये आपके लिए होमवर्क है, बताना और कमेंट में इसका आंसर देना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करना, एक ही कमेंट करना लेकिन करना। और याद रखो मैं फिर कह रहा हूँ कि तीस में से तीस आ जाएंगे अगर ये सीरीज़ आप देखोगे सीटेट की, सीटेट में तो पक्का तीस में तीस आ जाएगा। और यूपी टेट का तो ये पेपर ही है जो मैंने अभी क्वेश्चन करवाया आपको, ठीक है। और ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है तभी आते हैं यार, तुम ज़्यादा सब्सक्राइबर वालों की वीडियो देखते हो, कोई नहीं देखो, लेकिन यार वो देखो ना जो करवाया जा रहा है वो कुछ भी दिखाते हैं। चलो ठीक है, धन्यवाद, मर्जी आपकी, धन्यवाद, पास हो जाइए बस ये चाहिए।